तो नवलगढ़ से सीकर तक का ये जो अट्ठाईस तीस किलोमीटर का डिस्टेंस है, क्योंकि रोड भी फोर लेन है और एकदम से नई बनी हुई रोड है, बीच में डिवाइडर है, बहुत ही अच्छा स्मूथ इस पे आपको ड्राइविंग का एक्सपीरियंस मिलेगा। तो जो डिस्टेंस अट्ठाईस तीस किलोमीटर की है वो या तो पहले कहाँ पैंतालीस मिनट चालीस मिनट लेती थी टाइम, अभी आप मात्र बीस मिनट हार्डली अगर चलाएं तो बीस से पच्चीस मिनट की डिस्टेंस, ये बीस से पच्चीस मिनट में आप पहुंच सकते हैं, इस अट्ठाईस तीस किलोमीटर डिस्टेंस को कवर कर सकते हैं। और मैं तो कहता हूं कि आप गाड़ी को उसी स्पीड में चलाएं जिस स्पीड में आपको कंट्रोल करने में दिक्कत ना हो, क्योंकि रोड फोर लेन तो है लेकिन जो रोड की लेंथ विड्थ होनी चाहिए वो हाईवे जितनी नहीं है। तो जो मोटरसाइकिल वाले या Two wheeler वाले और लोग हैं उनके लिए इस रोड पे थोड़ा सा रिस्की रहता है। वो भी उनके पास भी साधन है तो उनके लिए भी बेचारों के लिए थोड़ा बहुत कंसिडर करना चाहिए कि जब हम किसी को ओवरटेक कर रहे हैं तो उनके लिए अलग से जो एक जगह होती है हाईवेज पे, वो इस रोड पे देखने को नहीं मिलेगी आपको। और वो आपको ओवरटेक करते समय Two wheeler वालों का विशेष ध्यान रखना। और स्पीड की बात ये है कि कंट्रोल से मेरा मतलब ये है कि ये नहीं कि आप कहें कि साहब हम तो बहुत अच्छा ड्राइविंग जानते हैं, अच्छी ड्राइविंग जानते हैं तो हम तो एक सौ पचास एक सौ सत्तर भी कंट्रोल कर सकते हैं। नहीं, वैसी रोड है नहीं ये। तो यहाँ पे अगर आप साठ सत्तर या मैक्सिमम मैक्सिमम अगर अस्सी किलोमीटर चलाएं तो वो सफिशिएंट है। वो स्पीड आपको कंट्रोल में भी रखेगी और आप फ्यूल इकोनॉमी भी रहेंगे, ज़्यादा आपका पेट्रोल भी नहीं जलेगा। साथ में और जो लोग रोड पे चल रहे हैं उनका भी इसी बहाने ख्याल रह जाता है। ये जो दाहिने हाथ की तरफ रोड कट है ये तारपुरा स्टैंड है और ये कोलेड़ा जाती है, और बाएं हाथ की तरफ आप यहाँ से तारपुरा जाने के लिए भी रास्ता ले सकते हैं।
आगे दादिया ग्राम आएगा। दादिया गांव से दाहिने हाथ की तरफ कूदन के लिए वो रास्ता निकलेगा और वो रोड आपको कूदन आगे फिर जो बीकानेर बाईपास है लक्ष्मणगढ़ होते हुए जो जाती है उसमें जाकर के वो रोड कनेक्ट हो जाती है। उस रोड पे आपको कनेक्टिंग छोटे छोटे गांव मिलेंगे, जैसे कूदन गांव है, गोठड़ा भूकरान है। आगे आप जाएंगे तो पहले जेठी आता है, उससे पहले कूदन से पहले, और आगे जाएंगे तो साइडों में अजीतपुरा हो गया, थोरासी हो गया, पलथाना हो गया, ये सारे के सारे गांव इसी कनेक्टिंग रोड पे हैं। जो दादिया गांव अभी आगे मैं आपको दिखाता हूँ, स्टैंड आएगा, वहाँ से दाहिने हाथ की तरफ रोड जाती है। यहाँ पे पहले इस मोड़ पे दादिया थाना आएगा, जो पहले ये चौकी हुआ करती थी, पहले ये थाना रघुनाथगढ़ होता था। अब रघुनाथगढ़ को आ, यहाँ पे शिफ्ट कर दिया और इसका नाम दादिया थाना कर दिया गया। बाएं हाथ की तरफ आप देख सकते हैं कि थाने का मुख्य भवन बना हुआ है ये यहाँ पे। मैं अभी बहुत स्लो आराम से साठ सत्तर साठ सत्तर की स्पीड में चला रहा हूँ और आप देख रहे हैं कि इस स्पीड में आपको कहीं कोई तकलीफ नहीं होगी। अच्छा, मैं एक चीज़ और बता रहा था, यहाँ से आप तारपुरा के लिए भी जा सकते हैं, जो अभी जो कट देखा बाईं तरफ आपने, और दादिया गांव में से भी आप बाएं तरफ गांव में एंटर होकर के और आप दादी इसके तारपुरा के लिए आगे खिरोड़ के लिए निकल सकते हैं यहाँ से। फिर वो रोड आगे आपको बसावा जाके कनेक्ट करेगी, जो नवलगढ़ से उदयपुरवाटी जाती है। उसके ऊपर आपको झाझड़ नवलगढ़ से चलने के बाद और आगे एक कनेक्टिंग रोड परसरामपुरा के लिए निकल जाती है झाझड़ से, और एक इधर लोहागढ़ गोलियाना जो सीकर से कोटपुतली रोड है इस पे आके कनेक्ट हो जाती है।
ये दादिया का मुख्य स्टैंड है। बाईं तरफ आप दादिया गांव में एंटर होके तारपुरा खिरोड़ के लिए जा सकते हैं। और यहाँ आगे आप जो देख रहे हैं ये दाहिनी तरफ जो रोड है ये कूदन थोरासी बलथाना के लिए निकलती है, जो आगे जाके लक्ष्मणगढ़ बाईपास जो बीकानेर जाती है उसमें जाकर के मिल जाती है।